हेलो फ्रेंज तो फ्रेंज आज की वीडियो में आप लोगों की डिमांड पे लेके आई हूं देखिए आप में से बहुत सारे लोग मुझसे इसकी मेजर्मेंट्स और स्टिचस के बारे में पूझ रहे थे तो यह आज की वीडियो में मैं सारा जिसमें मेजर्मेंट और कितने स्टिचेस डालने हैं कहां पर वो सब कुछ बताऊंगी तो सबसे पहले तो हम फ्रेंट पार्ट की बात कर लेते हैं फ्रेंट पार्ट पर देखें कि यह काडिगन जो है मैंने इस तऱ से सबनाया है नीचे से ऊपर की और तो weapon यहां पर यह देखिए बॉर्डर जो है मैंने इस तरह से बनाया हुआ है आठ शिलाइव में दोनों तरफ से सीधी सीधी बुलते हूँ और फंदे जो है मैंने डाले हैं 85 तो यह जो पैटन है इसका अलग से वीडियो है तो उसमें मैंने बताया है कि इस पैटन के लिए जो है 12 के multiple में फंदे लेने के बाद एक फंदा extra लेना है तो उस हिसाब से देखिए मैंने यहां पर 1,2,3,4,5,6,7 बार बनाया है तो यह 85 स्टिचे जो है इसके लिए मैंने फ्रंट पार्ट पर डाले है और फिर उसी पर जो है मैंने यह जो है पैटन डाला हुआ है और यह 2,3,4 और यह 5 तो यह पैटन जो है मैंने 5 बार बनाया हुआ है arm holes तक तो यह देखिए इसकी length में बता देती हूं कितने inches में मैं इसकी length जो है measure करके आपको बताती हूं कि 5 बार आप इस pattern को जब बनाएंगे तो यह कितनी length इसकी आएगी तो यह जो है आती है देखिए 11 inch की length इसकी आती है border के उपर और फिर border के साथ इसकी जो length आती है total जो है वो 12 inch के थोड़ी सी कम है तो यह लगवा हम 12 inch total length इसकी मान लेते हैं border के उपर जो है इसकी length आती है 11 inch जब हम 5 बार इस pattern को बना लेते हैं और देखिए अगर आपको यह pattern मुश्किल लगता है जैसा कि मुझे भी यह बार बार graph देखकर बनाना पड़ रहा था तो उसे साब से जो है मैंने इसे जो है वो सिर्फ front portion पे बनाया है और जहां पे मुझे arm hole बनाने थे और जहां पे मैंने यह घटाई शुरू करी उसके बाद से मैंने सारा portion जो है सीधा सीधा बनाया है और जब मैंने आम hole की घटाई चुरू की है तभी मैंने यह neck जो है वो बनाया है तो तो फ्रेंट्स अगर future में ऐसा को मैं neck design बनाऊंगी तो मैं उसका पूरा वीडियो जरूर शेयर करूंगी लेकिन यह neck जो है बहुत ही आसान है बनाना इसको हमने फंदों को जो है वो तीन पार्ट में डिवाइड करना होता है दो पार्ट हमारी यह आ जाते हैं और तीसरे पार्ट में यह हमारे पट्टी वाले फंद्य आ जाते हैं कितने फंदों की हमने पट्टी बनानी है और उनहीं पर हमने आगे और पिछे की पट्टी ज किया है तो यहां पर जो मैंने गले की गटाई की है वह domaybe 8 Boston University एक के गटाई की है मैंने इस दो और जो एक एहा है और यह सारा कशाइल प्रoshiक्ट Å है मैंने 11 नमबर की नीडल पर बनाया हुआ है शुरू से लेकर एंड तक और यह जो वूल है यह मैं पहले बता चुके हूं बेबी सॉफ्ट वूल है जो कि 11 नमबर की नीडल पर पर बनाया है और इसमें नेक में भी देखिए मैंने बॉर्डर जो है यही बनाया दोनों तरफ से सीधा सीधा तो यह इस तरह से फंदे पिक करने के बाद गले की गटाई करने के बाद फंदे पिक करने के बाद जो है असी फंदों पर यह फंदे बनाया है और सिंपल तरीके से कास्ट्रून कर है और आम होसे कि हम बच्चों के जो है तीन दो एक के ही करते हैं जादा तर और अगर आपके पास यह जादा फंदे रह जाते तो आप बीच में से एक एक दूर दूर जो है वह फंदे घटा सकते हैं तो ऐसा इसमें जरूरत नहीं है तीन दो अब ये जो है फ्रंट पार्ट पूरा बनाने के बाद जो है अब आता है हमारा बैक पार्ट तो ये इसमें जो है क्योंकि ये वाला जो जाली थोड़ा सा पैटन है ये थोड़ा सा जाली वाला है इसलिए मुझे जाली वाला है डिजाइन इसमें डारना था तो ये जो है कि दो दिजाइन के बीच में बना कि इस तरह से हम ऑल्टर करते जाते हैं इस दिजाइन को तो यह थोड़ा सा श्रिंक होता है तो इसके मुकाबली में यह दिजाइन जो है थोड़ा सा हलका सा फैलने वाला बहुत जादा नहीं हलका सा फैलेगा और wbhg तो जब आप 85 स्टेचे इसके लिए डालेंगे अगर 85 री पीछे डालेंगे तो थोड़ा सबस्क्राइब होगा यह वाला इसलिए मैं आपको पीछे वाले बुछे वाले पार्ट के लिए अब को यही डीजाइन बनाना है वहां तो सज़ेस्ट करूँगी आप 78 स्टिचे पीछे वाले पार्ट में डालिए और अगर आपको जाली वाला पार्ट नहीं बनाना है तो देखें बारीक बुनाई के बहुत सारे डिजाइन जो हैं वो मेरे चैनल पर आपको मिल जाएंगे आप कोई भी डिजाइन जो हैं बना सक आप आप जाएंगे और मेरे तो यह बैक वाले पार्ट पर भी देखें बॉर्डर इससे बनाना है और फंदे जो है 78 डारने हैं और यह पैटरन भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा तो लेंथ जो है वह हमारे आगे और पीछे की सेम रहती है आम होल्स भी हमारे सेम होते और आम होल्स के उपर लेंथ आपने जितनी शोल्डर लेंथ आगे वाले पार्ट की बनी है उतनी ही पीछे वाली पार्ट की बनाईए और अगर आपको पहले पीछे वाला पार्ट बनाना है जल्दी जल्दी तो आप पीछे वाला पार्ट बना लेजे और आम होल बनाने के बाद देखी हमारी ये वाली जो लेंथ आती है ये हमारी देखे इस तरह से हम स्लंटिंग पोजिशन पर रखेंगे ये तो 6 इंच आती है तो ये सवा 6 इंच आती है और देखी अगर आप ये पार्ट बना रहे हैं आम होल के उपर ये वाला पार्ट बना रहे है अब इसकी जो लेंथ है वो 6 इंच इस तरह से आ रही है अगर आपको 6 इंच का ये बनाना है तो देखिए आपने आधा इंच और उपर बनाना है क्योंकि जब हम स्टिच करते हैं बाजू को तो ये थोड़ा सा श्रिंक होता है तो वो आपका आरा इंच उसमें चला जाता है तो आपका ये टाइट ना हो मतलब तो उसके लिए आप ये वाली जो लेंथ हो 6 इंच जो है आम होल के उपर बनाईए तो इसी तरह से आप जो है यहां पर भी थोड़ा सा तीन-चार सिलाईया एक्स्टा लगा सकते हैं इस वाले पार्ट में भी तो क्योंकि ये जब हम ये पार्ट सिलाई करते हैं स्टिच करते हैं तो काफी लोग तौड़े थाइतातों से पसंद करते हैं तो उसमें श्रिंक हो के ठोड़ी लैंद को कम कर देना है तो यह मदंगे तो के सारती करने से पहले 7.5-6 इंच हम बनाें और जब स्टिक कर लेंगे तो यह चेंज की ही लेंट आती एस तरसे श्लेंटिंग रखेंगे इस तरह से तो आप हमारे कि यह पार्ट जो है आगे और पीछे वाले पार्ट मैंने आपको बता दिये हैं कि कितने stitches डारने हैं क्या measurement है inches में और अब लास्ट में हमारी बारी आती है sleeves की तो sleeves तो दोनों एकी तरह से बनेंगे और इसमें देखिए फंदे किसे साब से लेने हैं फंदे आप यहां पर मैंने फंदे लिए हैं 40 तो आप 40 फंदे आप 40 फंदे लें के भाद देखिंए हम निकि बनाने के बाद अक्सेर हम जो है तो नो को बढ़ा ले तो अ हम 25 इलेदे पर 6 तो हम 4 फंदे बढ़ा लेंगे यहां पर स्टे यहां प्र encouraged और यne अप्लाइ करेंगे और देखिए हमने फंदे बढ़ाने शुरू करने हैं थोड़ इसी लेंथ यहां पर देखिए मैंने तीन बार यह डिजाइन डाला हुआ है तो यह हमारी दो इंच देड़ इंच की लेंथ बनाने के बाद बॉर्डर के ओपर देड़ इंच की लेंथ बनाने के बाद मैंने जो है इसमें फंदों को बढ़ाना शुरू किया हुआ है हर 34 सी लाई में फ्रंट साइड रो पे दोनों साइड तो उसके बाद उसके बाद दिखिए हमारे लास्ट इंक्रीजियोवद फंदव यहां तक है तो यह कहने यहां तक कको बढ़ाया और उसके उपर जो है सीधा सीधा बना लिया था इतना यह बना लिया और उसके उपर जो है जो बाजूं की गुलाई को नहीं होती क्यूं और इसके बाद देखिए कितनी बार एक दो तीन तीन बार डिजाइन दारने के बाद मैंने सारे के सारे फंदे फिर कास्ट आफ कर दिये थे तो एक, दो, तीन, चार, पांच, चे, साथ, नौ, दस, क्यारा, बारा, तेरा, चाहदा, पंद्रा तो यह जो फंदे जो है लास्ट मैंने 64 तक इंक्रीज करे हुए है यह आप 64 तक इंक्रीज कर सकते हैं और आप उस इसाफ से देख सकते हैं अपने बच्चों के बाजु के इस साइस के हिसाब से देखिए और यहाँ पर मैंने 64 और 66 तक शायद यह इंक्रीज करे हुए है उसके ऊपर थोड़ी सी लेंग सीदी सीदी बनाई हुई है तो आप यह जो है लास्ट आप 64 या 66 तक इंक्रीज कर सकते हैं बाजु को तो तो काफी लोगों को जो है यह स्वेटर जो है यह मैंने बनाया था यह बहुत पसंद आया है यह पैटर बहुत पसंद आया है तो आज की वीडियो आपको काफी हेल्प करेगी और यह देखे 5-6 साल दोनों एज ग्रूप के बच्चों के लिए यह स्वेटर बहुत आसानी से आयेगी और बहुत ही सुन्दर बनने वाली है देखे बहुत ही अलग सा खिला हुआ यह पैटर है और यह वाला पैटर अगर दालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं और अगर डालेंगे तो देखे यह इसकी जो लुक है बिल्कुल रेडी मेड मशीनी बुनाई वाली आएगी देखिए तो वीडियो पसंद आई हो फ्रेंट्स तो प्लीज लाइक कर देजिए चैनल को सब्सक्राइब कर देजिए जुने नहीं किया है भी तक और थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो तो फ्रेंट्स यह जो स्लीव है इसका जो है मैजर्मिन में आपको बता देती हूं यह अग सब्सक्राइब 10 इंच 10 से थोड़ी सी जादा है बहुर के साथ तो साड़े 10 इंच की लेंद हम इसकी रखेंगे यहां से फिर जब साड़े 10 इंच की लेंद हो जाएगे उसके बाद हम गुलाई करना शुरू करेंगे तो यह पैटन देखिए अगर यही बनाना तो और उसके बाद 20, 21, 23 इसके बाद गुलाई में जो है हमारे चार बर यह पैटन इस सर से आ जाएगा और अब यहां पर हम यह साइट से रखेंगे तो यह थोड़ा से जादा ही आता है तो यह हमारी टोड़ल लेंद आती है बारा से थोड़ी से जादा है साड़े बारा कि लगभग शाड़े बारा इंच आती है और तो साड़े बारा इंच जो है हमारी यह विर्ट आ जाती है तोड़ाई और अब पूरे जो यह हमारा जो स्वेटर है उसकी लंबाई भी देख लेते हैं टोटल लंबाई कितनी आती है 12, 5, 13, 14, 15, 16, 17 तो यह हमारी जो है पूरी टोटल जो लेंथ है स्वेटर की यह साड़े सत्रा इंच के लगबग आई है तो यह हमारा जो है कार्डिकन का पूरा मेजरमेंट है तो बनाएगे फिर